तो बच्चों, आज की कहानी है भूतिया टोनी चिड़िया। एक बार की बात है, कालू कौवा अपनी पत्नी नीली चिड़िया के साथ खुशी खुशी रहता था। पर अचानक से एक दिन वो नीली चिड़िया की पिटाई करने लगता है। नीली चिड़िया तेज तेज रोने लगती है। नीली चिड़िया की रोने की आवाज़ बाहर तक आ रही थी तो उसकी पड़ोसन संतो चिड़िया बाहर से उसको आवाज़ लगाती है। कालू भैया, ओ कालू भैया, क्या हो गया? नीली इतना क्यों रो रही है? जरा बाहर तो आइए। फिर कालू कौवा और नीली चिड़िया दोनों बाहर आ जाते हैं। कालू संतो चिड़िया को बोलता है,
मैं दो बार से खीर बना रहा हूँ पर हर बार ये नीली सारी खीर चट कर जाती हैं।
नीली बोलती है, नहीं नहीं, मैं इनको कितनी बार बोल चुकी हूँ, खीर मैंने नहीं खाई है, पर ये कालू मुझे मार रहा है। संतो बोलती है, यदि नीली तुमने नहीं खाई, कालू ने भी नहीं खाई तो कौन खा सकता है? संतो चिड़िया बोली, ऐसा मेरे दोस्त अजगर के साथ भी हो चुका है, वो भी मुझे बता रहा था कि लास्ट तीन बार से कोई उसकी भी खीर ऐसे ही खा जाता है। संतो बोली, चलो हम अजगर के पास चलते हैं, उससे ही बात करते हैं, देखते हैं वो क्या बोलता है। फिर सब लोग अजगर के पास चले जाते हैं। अजगर के यहाँ जाकर कालू ने सारी बात अजगर को बताई। अजगर बोला, हम सब कल रात में देखेंगे कौन चोर आकर खीर खा रहा है। अजगर कालू कौवा से बोला,
कालू कल तुम फिर से खीर बनाओ, हो सकता है खीर की खुशबू से चोर खींचा चला आए खाने को।
अगले दिन कालू अपने किचन में खीर बनाने लग जाता है। उस खीर की खुशबू पूरे जंगल में फैल जाती है। वो खीर बनाकर वही रख के चला जाता है। फिर कालू, नीली चिड़िया, संतो चिड़िया सब लोग पेड़ के पीछे छुप जाते हैं। अचानक से उनके सामने एक पीली चिड़िया का भूत नजर आ जाता है। उस भूत को देखकर सब हक्के बक्के रह जाते हैं। किसी को समझ नहीं आता क्या करे, इंसान होता तो शायद बात भी करते, पर भूत का सामना कैसे करते। फिर पीली चिड़िया धीरे धीरे अंदर जाती है और सारी खीर खाकर निकल जाती है। अगले दिन जब संतो चिड़िया खीर बनाकर रखती है तो भी ऐसे ही होता है। पीली चिड़िया आती, खीर खाती और कब्रिस्तान में जाकर सो जाती।
सब लोग ये सब देखकर डर जाते हैं, फिर तय करते हैं कि इस रात में कब्रिस्तान जाएंगे। फिर रात होते ही सब लोग कब्रिस्तान की ओर रवाना होते। वो सब देखते हैं कि पीली चिड़िया सो रही है। फिर सब लोग नीचे उतरते हैं, उनमें से कालू कौवा हिम्मत करके पीली चिड़िया को जगाता है। पीली चिड़िया जैसे ही आंख खोलती है, डर कर सब लोग पीछे हो जाते हैं। फिर पीली पूछती है सबसे, तुम सब कौन हो? तो सब लोग डर कर बोलते हैं, अरे हम वही हैं जिनके घर से तुम खीर चुरा कर खाती हो। पीली चिड़िया एक नेक चिड़िया थी। वो बोली, मेरा नाम टोनी है, मैं आप लोगों के जैसे ही जीवन जीती थी मरने के पहले। आज से पाँच साल पहले मैं यही पास के ही पार्क के पास खीर बेचा करती थी। मुझे खीर बहुत ज़्यादा पसंद है तो मैंने खीर का बिजनेस करने का सोचा। बिजनेस काफ़ी चल पड़ा था, काफ़ी लंबी लंबी लाइन लगती थी। पर अचानक से कोरोना आ गया और मेरी दुकान मुझे बंद करना पड़ा। फिर कोरोना की दूसरी लहर जब आई तो कई पंछी मर रहे थे, उनमें मेरी भी मौत हो गई। तब से मेरी आत्मा ऐसी ही भटक रही है, मेरे शरीर को मुक्ति नहीं मिली, मैं सड़क में ही मर गई थी, इसलिए। कौवा बोला,
टोनी तुम चिंता मत करो, मैं एक पंडित को जानता हूँ, वो तुमको मुक्ति दिलाने में मदद करेगा।
फिर कौवा पंडित का इंतजाम करता है। उसने पूजा में ढेर सारी खीर भी रखी। बहुत सारे मंत्रों से आखिरकार टोनी को मुक्ति मिल गई। सबने पंडित को धन्यवाद दिया। जैसे ही टोनी चिड़िया को मुक्ति मिली, सब काफी ज्यादा खुश हो गए और वापस अपने अपने घर चले गए और खुशी-खुशी रहने लगे। Thank you बच्चों, आशा करती हूँ कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। ऐसे ही और वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।